नमस्ते दोस्तों और वेलकम बैक टू मैं चैनल और आज मुझे गारी की मोबिल फिल्टर जो है वो मुझे चेंज करना है तो मैं आज जा डियो थोरा सा गैरेज और जाने का टाइम या फिर आने का टाइम मैं आप लोगों को दिखा दूँगी क्योंकि वहाँ पे थोरा सा ज देखें फ्रेंट्स ये जो मोबिल फिल्टर आप देख रहे हैं ये खराब हो गया है इसके बतले में मैं रिप्लेस करवा रही हूं मतलब नया लगवा रही हूं और अंदर का जितना भी सारा मोबिल था वो सब कुछ निकाले हुए है क्योंकि उस से पूरी तरह से उसको च दालेंगे इसमें ठीख है ये बारा चेंज किया है ठीक है ये लगा या है यही था मेरा पहले बी तो इससे फिर से रिप्लेस किया गया है और ये इसमें डालेंगे मुझे तो आइडिया नहीं था कि इतना सारा मोबील भी रहता है गारी में और ये कलर थोड़ा सा चेक कर लिजिए ये जो मोबील का कलर आप लोगो को दिख रहे हैं ये पूरा सा ब्लैक है मतलब ये बर्न हो गया है और ये अभी जो डालेंगे नया सा इसका कलर आप लोग थ थोड़ा सा देख लीजिए एकदम रेडिस कलर का होता है जो की और parcela है कि ये तो इक कलर से भी पता चल जाएगा की मोबील जो आप लोगो को दे रहे हैं वह ऊरिडियम दे रहा है या नहीं ये देखिये ये कलर देखिये बहुत सून्दर इक थोड़ा तो देखिए दोस्तों अब गैरेज का जो काम फाँ मोबिल फिल्टर जो है वो चेंज हो गया है नया से मोबिल मेने डलबाए है तो गारी अभी बहुती स्मूथ हो गई यह तो अभी थोरी देर में मैं एंटर ले लोंगी यहां पर GT रोड में तो सच में मैं बहुत excited हूूँ लेखिन यहां पर मुझे कुछ रूल्स भी फॉलो करनी है क्यूंकि GT रोड में चलाने का एक अलगी रूल्स होता है क्यूंकि यहां पे न 2-3 लेन हो बहुत ही धीरेगारी चला रहे हैं तो आपको एकदम से लेप्ट सैड में चलाना है अगर आप ठीक ठाक चला रहे हैं तो आप बीच में चलाःए ।्यूब होत है। वह बहुत ही सेव ड्रयवींग होता है आप तो कि अगर कोई चाता है तो वो आपको over-tick कर सकता है right side का जो एकदम mostly right side का जो लेन होता है उसमें चल के वो आपको over-tick कर लेगा और अगर कोई छोटा-छोटा सा गारी ओता है ने जैसे कि bike's है या फिर छोटा कुछ गारी है तो वो अगर चाते हैं तो लेप्ट से भी जा कर सकते हैं कि गारी न यहां पे आपको लेप्ट साइड से भी ऊवरτίक कर सकते हैं । आप किसीको ब्लेम नहीं कर सकते हैं। इसलिए आप हमेशा अपने लेन में चलिए और ना और एक चीज मैं बताना चाहती हूँ यहाँ पे ज्यादा तो मेरे पास experience नहीं है क्योंकि मैं ज्यादा चलाती नहीं हूँ आज मैं पहली बार आई हूँ लेकिन फिर भी मुझे जो लग रहा है कि आप बार बार ना लेन को change मत कीज या फिर जिनको rules ज्यादा पता नहीं होता है वो left side से भी जा सकता है तो इसलिए आप हमेशा एक ही लेन से जाए और यह जो बीच का आप marking देख रहे है तो यह मतलब डिवाइडर जैसा होता है तो आप उसका बीचों बीच मत जाएए ठीक है अगर जैसे कि मुझे मैं आज पहली बार जा रही हूँ तो मुझे लग रहा है कि ठीक है चलो मैं ले ले लेते हूँ तो क्या होगा कि दोनों side मेरा खुला हुआ है कोई भी चाता है तो बीच में से जा सकता है या फिर एकदम mostly जो right side का lane है उससे भी जा सकता है ठीक है तो कोई मुझे यह नहीं कहेगा कि कि आप इतने slow चला रहे हो और आप से बीच में से क्यू चला रहे हो तैसा नहीं कहेगा तो इसलिए मैं कह रहे हूँ कि लेन को फिक्स कीजिए पहले सबसे पहले और बार बार चेंज मत कीजिए और यह जो बीच का जो मार्किंग है उसके बीच में से मज़ए मतलब वह चुक हां तो आप उसके लेफ इसी जाये जाओ से जा आप प्र यह जो मार्किंग है उसके राइट से जाये ठीक है तो लोग समझ पाएंगे कि आपकोंस से लेन ले रहे हैं नहीं तो आप अगर बीच में से जायेगे उसके बीच में से और कभी left में गुझ डुज़ा रह तो लोगों को पता नहीं चलेगा, तो वो सोच रहें कि अरे चलो, यह तो लग रहा है कि लेफ साइड से लेगा, तो मैं राइट से ले लेती हूँ, और फिर अगर आपने लेन चेंज किया तो फिर टकर हो सकती है, ठीक है, तो मज़ा तो मुझे बहुत ही आ रहा है, लेकिन म आप धीरे चलेए, ज्यादा स्पीड में मत चलेए, तो इस जगह में जब आप क्रॉस करेंगे, तो धीरे ही गारी को रखिए, तो यह अच्छा है, मैंने फिलाल दे दिये हैं, फोद गेर, ठीक है, और मुझे यहां पर और एक चीज लग रहा है, कि देखिए, बहुत बिक सा रस्ता है, यहां पर हॉर्ण तो देना ही चाहिए, लेकिन हॉर्ण से ज्यादा लाइट्स मुझे अच्छा लग रहा है, क्योंकि हॉर्ण अगर किसी को सुनाई नहीं देगा, तो कम से कम लाइट्स तो उनको दिखाई देगा, इसलिए यहां यहां पर लोगों के पास उ यहां पर कि यह रस्ता ही है, स्पीड से जाने के लिए और अगर आप बहुत ही स्पीड से गारी चला रहे हैं तो आप जरूर एकदम जो राइट बाला लेन है, इसी से आप चला यह, लेकिन अगर आप मॉडरेर चला रहे है, ठीक ठाक चला रहे तो आप बीच में से चला तो चलिए दोस्तो आज के लिए इतना ही मैंने अभी GT Road को बाई बाई कह दिया है और मैंने यहाँ पे ले लिए है और मैंने प्रॉपर तरीके से मतलब इंडिकेटर यूज करके मैंने लिए है ठीक है तो मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला मुझे यहाँ पे जैसे कि देने से ही अच्छा रहता है लेकिन GT Road में मुझे लग रहा है कि हॉन से भी ज्यादा इंपॉर्टन्स है लाइट्स में आप लोग लाइट्स के यूज कीजिए इंडिकेटर के यूज कीजिए तो फ्रेंस इस तरह की और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्स्राइब करना है बेल इकन को दबाना है सो टेक केर सेब ड्राइब विट लॉट्स अफ लॉव बबाई